हैं इंटीग्रेशन टेन एक्स का, टेन एक्स डी एक्स। जैसे कि मैंने सब्स्टिट्यूशन मेथड में बताया था कि इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसको हम क्या ब्रेक कर सकते हैं, अगर इसको हम ब्रेक करें तो इसे क्या लिख सकते हैं, साइन एक्स और कॉस एक्स, ऐसा लिख सकते हैं। अब देखो, अब अगर हम कॉस एक्स को टी मान लें तो साइन एक्स में हो जाएगा कॉस एक्स का डिफ्रेंसिएशन। तो मैंने क्या किया, इसको पुट कर लिया cos x equal to t. जब कॉस एक्स इक्वल टू मैंने टी पुट किया तो इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या एक्स का क्या होता है, minus sine x, sine x d x equal to d t. यानी साइन एक्स की जगह हम कह सकते हैं d t sine x d x equal minus d t, ये ऐसे हम पुट कर सकते हैं। तो मैंने क्या किया, इस वैल्यू की जगह इसको पुट कर दिया। जब इसको हम पुट करेंगे तो ये क्या निकलेगा, minus d t upon t. अब माइनस का साइन है, माइनस का साइन मैंने बाहर कर लेंगे। अब वन अपॉन टी है, ये वन अपॉन टी का क्या होता है, लॉग टी होता है। तो मैंने लिख दिया माइनस लॉग टी, क्या हो जाएगा, लॉग टी। अब टी की जगह मैंने क्या पुट किया है, cos x minus log cos x. अब देखो, इसे हम और सॉल्व करना चाहें तो ये हमारा माइनस के रूप में, इसे हम और क्या लिख सकते हैं, जब कोई हमारी लॉग में माइनस में होता है तो क्या होता है, डिवाइड में होता है, तो log one upon cos x से लिख सकते हैं। अब वन अपॉन कॉस एक्स को क्या लिख सकते हैं, सेक एक्स, ये हो गया log sec x plus c.